अला फ्रेंट्स गुड मॉर्निंग आज के ब्लाग में आप सब का स्वागत है अभी सुबह के साथ बज ले हैं और मैं नहा के रेडियो हो चुगा हूं पुजा भी कर लिया है और अभी चाय बनाना है तो अभी पीछे मैं पानी दे रहा हूं पोदों पर कि पानी दे रहा हूं अधर मिर्ची करेला लकी है किसे दब लगा है चल्रास चल्राव ये मटची किता रखाव में अट जीन है कि जूर लाट अटा अथा चल्ड़ में आपव्थ साच्फू कॐ ब्चसासटा मॉर्श्षा ल की तो देखिए मैंने सुबह सुबह नहां के पुल्या कंप्लिट कर लिया है तो देखिए आज वाजमें जल्दी उड़ गया था इसलिए वो पुरा साफ सफाई करके चला गया है इधर से पुड़ा यह देखिए सामने भी सफाई हो चुका है और जो सबजी लगाया था उधर भी पानी दे चुके हैं वो तो देखिए हमारी जिसी तर आनी सुबह उठकर रूम में पहुच चुकी है अपने खिलोनों के साथ अभी वो जा रही है बाय करके देखिए अभी बाहर आके बाहर खेलना चाहती है और बैट गई है और आके ले ही खेलना चाहती है आज चिकेन बनेगा देखिए हमने चिकेन को पूरा सफाई करके रखा है इधर आलू बड़ा बड़ा कटिंग करके रख दिया है इधर प्याज है अद्रग रसन का पेस्ट टमाटर हरी मिर्ची और थोड़ा सा प्याज पेस्ट करके भी रखा है और कुछ खरे मसाले हैं इधर तेज पत्ता लॉंग इलाइची जीरा दार्चिनी पहले हम आलू को फ्राई करेंगे तो आलू को अच्छी से फ्राई करें देखें अभी आलू फ्राई हो चुका है और अभी हम खरे मसाले जो है वो डाल देंगे करे मसाले थोड़ा हलका सा फ्राई होने के बाद इसमें प्याज और करी पत्ता और हरी मिर्च एड़ करेंगे देखें अभी प्याज डाला है प्याज के बाद हरी मिर्ची और करी पत्ता डाल देंगे और अच्छे तरह से इसको फ्राई करेंगे अब हम ने इसमें टमाटर भी एड़ कर दिया है इसमें आपके प्रसुन का प्रेश डाल दिया है हल्ली पाउडर है और मेट्ची पाउडर है इसको भी डाल देंगे अब तो अब आप आप अच्छे से पकने देंगे पांच मिनिट तक अब हम मसाले को अच्छे तरह से पका रहे हैं और देखिए इसमें अभी हम चिकन पूरा एट कर दिया है क्योंकि मसाले में ऑईल छोड़ दिया था और इसको नमक डालके अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि चिकन का जो पानी है वो पूरा बाहर निकल आए अच्छे से पांच मिनिट तक इसको पकाएंगे जब तक इसका पूरा पानी ना निकले मजाने वार मसाला एकड़म ते और फानी दिश्ट हो चुगा है तो इसमें आलू एक करेंगे जो प्राइक किया हुआ था तब आली दाल दिया है अच्छी से मिक्स करेंगे जिसीता आईगे है खाना बनाना के लिए देख रही है कैसे बन रही है देखिए ठीक है जिसीता ठीक है अभी हम इसमें पानिया एक करें और इसको अभी 15 मिन तक आई फ्ले में पकाएंगे इसको पकने देते हैं और आप लोगों का अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करें सेयर करें और कमेंट जरूर करें और जो लोग नए जूड रहे हैं प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो अभी बैंगन फ्राई हो रहा है देखिए बैंगन फ्राई भी हो चुका है और हमारा चिकेन भी इधर रेडी है आप लोग जरूर ट्राइ करें तो देखिए हमारे जिसी तर अनिया भी खेलने बैट गई है क्या कर रही है अपने मन में ही और बाहर से अभी वलूम में आकर क्या कर रही है देखिए इस रस्ते से क्या है